आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शरद बाघेला। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। सिंहस्थ तक इंदौर उज्जैन के बीच शुरू होगा मेट्रो का संचालन। मुख्यमंत्री ने हर ज़िले में विकास का रोड मैप बनाने के दिए निर्देश। राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान आज प्रदेश में एक करोड़ पिचासी लाख से अधिक पोलियो रोधी दवा पिलाने का लक्ष्य। सिवनी गोवंश हत्याकांड मामले में सिवनी कलेक्टर और एसपी को हटाए गए। और टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप में बांग्लादेश को हराकर सेमीफाइनल में पहुँची भारतीय टीम। अब समाचार विस्तार से। इंदौर और उज्जैन के बीच मेट्रो ट्रेन का संचालन किया जाएगा। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कल भोपाल में एक बैठक में इसकी जानकारी देते हुए बताया कि प्रदेश के बड़े नगरों के लिए नए ट्रैफ़िक प्लान की ज़रूरत को देखते हुए राज्य सरकार महत्वपूर्ण कदम उठाने जा रही है। इसको लेकर केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव से इस संबंध में चर्चा हुई। उन्होंने कहा कि सिंहस्थ 2028 में श्रद्धालुओं के लिए आवाजाही की सुविधा की दृष्टि से भी मेट्रो ट्रेन उपयोगी होगी। मुख्यमंत्री मोहन यादव ने कहा कि इंदौर उज्जैन के मध्य मेट्रो संचालन से संबंधित फिजिबिलिटी सर्वे की रिपोर्ट प्राप्त हुई है। आने वाले समय में इंदौर एयरपोर्ट से महाकाल मंदिर तक वंदे मेट्रो की सुविधा प्रदेशवासियों और देश विदेश से आने वाले पर्यटकों व श्रद्धालुओं के लिए एक अहम सौगात होगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में विकास के कार्य निरंतर चलते रहें। हर ज़िले में विकास कार्यों को पूरा करने के लिए रोड मैप तैयार कर लिया जाए। ज़िले के विकास कार्यों को ध्यान में रखते हुए विधानसभा और लोकसभा क्षेत्रवार भी विकास कार्यों का विभाजन कर लिया जाए। सिवनी में गोवंश के शव मिलने के मामले में जिला कलेक्टर क्षितीश सिंघल और पुलिस अधीक्षक राकेश कुमार सिंह को हटा दिया गया है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने गोवंश हत्या की उच्च स्तरीय जाँच के निर्देश दिए हैं। सोशल मीडिया पर मुख्यमंत्री ने कहा कि मध्य प्रदेश में गोवंश के खिलाफ कोई भी अपराध बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। डॉक्टर यादव ने जबलपुर संभाग के वरिष्ठ प्रशासनिक और पुलिस अधिकारियों को भी पूरे मामले में नज़र रखने को कहा है। गोवंश हत्या के पाँच आरोपियों को गिरफ़्तार कर लिया गया है। दो आरोपियों के विरुद्ध राष्ट्रीय सुरक्षा कानून रासुका में कार्रवाई की गई है। इसके साथ ही इस घटना में संलिप्त पाए गए प्रत्येक आरोपी के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा रही है। रीवा नगर निगम कमिश्नर संस्कृति जैन को सिवनी कलेक्टर और सुनील कुमार मेहता को सिवनी एसपी नियुक्त किया गया है। देर रात चार आईएएस और छह आईपीएस की नई पदस्थापना आदेश जारी किए गए, जिनमें सिवनी कलेक्टर और एसपी के नाम शामिल थे।
आज होने वाली नीट पीजी प्रवेश परीक्षा स्थगित कर दी गई है। परीक्षा की नई तिथि जल्द घोषित की जाएगी। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि ये निर्णय कुछ प्रतियोगी परीक्षाओं में कथित कदाचार के हाल के आरोपों के बाद लिया गया है। मंत्रालय ने कहा कि मेडिकल विद्यार्थियों के लिए राष्ट्रीय परीक्षा बोर्ड द्वारा संचालित नीट पीजी प्रवेश परीक्षा प्रक्रिया का समग्र आकलन कराने का फैसला किया गया है। मंत्रालय ने कहा कि ये निर्णय विद्यार्थियों के हित में और परीक्षा की शुचिता को बनाए रखने के लिए लिया गया। वहीं शिक्षा मंत्रालय ने राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा नीट यूजी 2024 में कथित अनियमितताओं का मामला व्यापक जाँच के लिए केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो को सौंप दिया है। मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि यदि कोई व्यक्ति या संगठन इस मामले में लिप्त पाया जाता है तो उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। मंत्रालय ने एनटीए के महानिदेशक सुबोध कुमार सिंह को उनके पद से हटा दिया है। भारतीय व्यापार संवर्धन संगठन के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक प्रदीप सिंह खरोला को एनटीए महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के सचिव ने बताया कि आयोग द्वारा राज्य सेवा और राज्य वन सेवा की प्रारंभिक परीक्षा 2024 निर्धारित तिथि 23 जून दिन रविवार को नियत समय पर ही संपूर्ण दिशा निर्देशों का पालन करते हुए आयोजित की जाएगी। ये परीक्षा सुबह 10 से 12 बजे और दोपहर सवा दो बजे से सवा चार बजे तक दो सत्रों में प्रदेश के संभाग और जिला मुख्यालयों पर आयोजित की जा रही है। आयोग ने उन खबरों का खंडन किया जिनमें MP पीएससी प्री का पेपर लीक होने का दावा किया जा रहा था। आयोग की तरफ़ से कहा गया कि अफवाह फैलाने वालों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी मध्य प्रदेश से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, एक्स प्लेटफॉर्म और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot G O V dot in पर अथवा news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रदेश में आज से पल्स पोलियो अभियान प्रारंभ हो रहा है। तीन दिनों तक चलने वाले अभियान में प्रदेश में एक करोड़ पैंतालीस लाख पोलियो डोज की व्यवस्था की गई है। दो बूंद ज़िंदगी की राज्य के सत्ताईस हज़ार तीन सौ इकहत्तर बूथ पर पिलाई जाएगी। अभियान का शुभारंभ उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल भोपाल में करेंगे। पहले दिन पाँच वर्ष आयु तक के बच्चों को पोलियो बूथ पर पोलियो की दवा पिलाई जाएगी। पहले दिन पल्स पोलियो की दवाई से वंचित रहने वाले बच्चों को अगले दिन 24 और 25 जून को घर घर जाकर स्वास्थ्य विभाग की टीम द्वारा दवा पिलाई जाएगी। खंडवा से हमारे संवाददाता ने बताया कि ज़िले में एक हज़ार चार पोलियो बूथ बनाए गए हैं, जिन पर 2930 वैक्सीनेटर और 145 सुपरवाइजर लगाए गए हैं। जिले में स्वास्थ्य विभाग के सभी पालकों से अपील की है कि अपने बच्चों को नजदीकी टीकाकरण बूथ पर ले जाकर दवाई अवश्य पिलाएँ, साथ ही दूसरों को दवा पिलाने के लिए प्रेरित करें। मंडला में भी आज सभी बूथों पर सुबह आठ बजे से शाम पाँच बजे तक पोलियो रोधी दवा पिलाई जाएगी। देवास जिले में पल्स पोलियो अभियान के सफल क्रियान्वयन के लिए स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षण दिया गया। जिले में एक हजार सात सौ छियासी बी और सी बूथ बनाए गए हैं। आगरमालवा में पिचासी हजार बच्चों को पोलियो की खुराक दी जाएगी। इंदौर जिला टीकाकरण अधिकारी डॉक्टर तरुण गुप्ता ने बताया कि अभियान के दौरान मलिन बस्ती, निर्माण क्षेत्रों, घुमंतु जनसंख्या पर विशेष ध्यान होगा। इसके अलावा रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड पर भी पोलियो दवा के बूथ लगाए जाएँगे ताकि अधिक से अधिक बच्चे लाभान्वित हो सके।
इंदौर जिले में लगभग पाँच लाख से अधिक बच्चों को पोलियो की दवा पिलाने का लक्ष्य है, जिसके लिए 3600 से अधिक बूथ लगाए जा रहे हैं और करीब 8000 से अधिक कर्मचारी इसमें कार्य करेंगे। विशेष तौर पर पहले दिन बूथ पर ज्यादा से ज्यादा कवरेज करना है। शेष छूटे हुए बच्चे को अगले दो दिनों में घर घर जाकर दवा पिलाई जाएगी।
मुरैना, सीहोर, छतरपुर, अनूपपुर, शहडोल सहित अन्य सभी जिलों में पोलियो की दवा पिलाई जाएगी। अब बात क्रिकेट की। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप क्रिकेट में भारत ने बांग्लादेश को 50 रनों से हरा दिया। इस जीत के साथ भारत अब आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई हो गया है और बांग्लादेश इस दौड़ से बाहर हो गया है। बीती रात एंटीगुआ के सर विवियन रिचर्ड्स स्टेडियम में भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में पाँच विकेट खोकर एक सौ छियानवे रन बनाए, जबकि बांग्लादेश ने 20 ओवर में आठ विकेट पर एक सौ छियालीस रन बनाए। भारत की ओर से हार्दिक पांड्या को बेहतरीन अर्धशतकीय पारी और गेंदबाजी में बहुमूल्य एक विकेट लेने के लिए प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। अब बात मौसम की। प्रदेश में राजधानी भोपाल सहित कई जिलों में बादलों की लुकाछिपी के बीच कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश होने लगी है। इंदौर से हमारे संवाददाता ने बताया कि कल दिन भर बादलों के छाए जाने का दौर चला रहा। दो दिन से चल रही इस प्री मानसून एक्टिविटी के चलते शहर का पारा पाँच डिग्री तक गिर गया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। खंडवा में राज्य सेवा व राज्य वन सेवा परीक्षा आज आयोजित होगी। इसमें 1807 परीक्षार्थी शामिल होंगे। झाबुआ में कल पर्यावरण के प्रति जागरूक करते हुए वृक्षारोपण किया और कैबिनेट मंत्री महिला एवं बाल विकास ने कहा कि आज के समय में बच्चों को किताबों की ओर रुझान लाना बहुत जरूरी हो गया है। इंदौर जिले के ग्रामीण क्षेत्र में पौधरोपण महाअभियान के लिए जिले में समस्त पंचायतों के सरपंच, जनपद और जिला पंचायत प्रतिनिधियों का सम्मेलन कल इंदौर के लता मंगेशकर ऑडिटोरियम में आयोजित हुआ। रायसेन जिले के जेल पठारी में जेल निरीक्षण ने कल सह विधिक साक्षरता शिविर का आयोजन किया गया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। सिंहस्थ तक इंदौर उज्जैन के बीच शुरू होगा मेट्रो ट्रेन का संचालन। मुख्यमंत्री ने हर जिले में विकास का रोड मैप बनाने के दिए निर्देश। राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान आज प्रदेश में एक करोड़ पिचासी लाख से अधिक पोलियो रोधी दवा पिलाए जाने का लक्ष्य। सिवनी गौवंश हत्याकांड मामले में सिवनी कलेक्टर और एसपी हटाए गए।
और टी ट्वेंटी विश्व कप क्रिकेट में बांग्लादेश को हराकर सेमीफाइनल में पहुँची भारतीय टीम। इसी के साथ इस बुलेटिन में बस इतना ही। दीजिए अनुमति। नमस्कार।